तो कल का तो बढ़िया तरीके से जो ICC world cup qualifiers का जो मैच रहा था अपना जिम्बाब्वे वाला, बहुत बढ़िया तरीके से अल्ट्रा क्लीन स्वीप किया और वो चीज़ आपने देखी भी, वीडियो देखी, वो भी जीते। जिन्होंने चैनल पर जो टीम थी उसके रिकमेंडेशन को या कैसे भी उसको यूज़ किया, वो भी बढ़िया तरीके से क्लीन स्वीप किया। अगर आपने मिस कर दिया तो कोई दिक्कत नहीं है, अभी के लिए ना बहुत बड़ा बचा है अभी वर्ल्ड कप क्वालिफायर और मैचेस बचे हैं और उसमें से एक आज का रहने वाला है जो कि है आयरलैंड वर्सेस स्कॉटलैंड का। अब कैसे आज की टीम बनेगी दोनों टीम्स में, स्पेशली कि स्कॉटलैंड की टीम में बहुत सारे चेंजेस हैं, इवन आयरलैंड में भी है, ठीक है। तो क्या कुछ चेंजेस है, क्या टीम बनेगी और कौन से आप GLSL के पिक बनेंगे, सब चीज़ें डिस्कस करेंगे। तो आखिर तक वीडियो को देखना सबसे ज़रूरी है, तो आखिर तक देखते रहना, ठीक है, पूरा देखना। और साथ साथ वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है जल्दी चैनल को सब्सक्राइब कर लो एंड जो बेल नोटिफिकेशन है उसको भी प्रेस करना ताकि आप आगे जाकर कोई भी जो मैचेस की वीडियोज़ है बिल्कुल भी आप मिस ना कर पाओ। और हाँ, Telegram Channel भी जरूर ज्वाइन कर लो क्योंकि जितनी भी अपडेट्स आएगी ना इस मैच के रिलेटेड, pitch report है या प्लेइंग 11 है या बैटिंग ऑर्डर है, सब चीज़ें और भी अदर मैचेस की भी, वो सब Telegram Channel पर ही मिलने वाला है, तो जल्दी से आगे ज्वाइन कर लेना, ठीक है। बाकी अभी बात करते हैं अपने मैच की। तो यहाँ से मैच रहने वाला है आयरलैंड वर्सेस स्कॉटलैंड के बीच में, वही क्वींस स्पोर्ट्स क्लब बुलावायो में, जहाँ पर पिछला मैच जो इस ग्राउंड पर हुआ था वो किसका था, वो था यहाँ से जो हमारी टीम है श्रीलंका, ठीक है, जो श्रीलंका वाला मैच था वो भी अपन ने कवर किया था चैनल पर, उसमें भी जीते। बाकी यहाँ से 81 मैचेस हो चुके हैं जिसमें 33 जीते बैटिंग फर्स्ट ने, 42 यहाँ से जीते बैटिंग सेकंड ने, 229 का एवरेज स्कोर है। भाई देखो, अब आप बोलोगे पिछले मैच में तो यार 300 रन बन गए थे, काहे का 229 का स्कोर, क्योंकि वहाँ पर एक टीम थी इतनी वीक और एक टीम थी इतनी स्ट्रॉन्ग। बट आज के लिए ये जो दोनों टीम्स है ये खड़ी है भाई एक ही लाइन पर, तो आपको जो स्कोर है वो 250 के आसपास यहाँ पर बनता हुआ दिख सकता है। 200 लिख दिया, 250 जो है यहाँ पर आपको बनता हुआ दिख सकता है, ठीक है। बाकी अगर आप पिछले 3-4 मैचेस की बात करोगे तो ये तो मैचेस है 2018 के जो जिम्बाब्वे वर्सेस पाक का हुआ था, ऑब्वियसली इसमें भी एक जो टीम थी वो स्ट्रॉन्ग थी, एक थी यहाँ से वीक। बट एक चीज़ है कि स्कोर बनने को काफ़ी ज़्यादा अच्छा बन जाता है, बट तभी बनता है जब एक टीम अच्छी हो। और आज के लिए तो आपने देख ही लिया कि दोनों टीम बराबर है। बाकी पेसर स्पिनर्स की बात की जाए तो यहाँ पर ना जैसे जैसे पिच में बोलूँगा कि अच्छी होती जाएगी, मतलब अभी यूज़ होती जाएगी, वैसे वैसे यहाँ पर स्पिनर्स को थोड़ा सा और मदद मिलेगा। और पहले मैच में तो देखा जाए तो भाई 8 विकेट सेकंड इनिंग में जो स्पिनर्स निकाल लिए थे, फर्स्ट इनिंग का अगर देखा जाए 3 विकेट पेसर के, 2 विकेट स्पिन के थे। ज़्यादा देखने की चीज़ नहीं है, उतना ही था वहाँ पर बताने के लिए, क्योंकि भाई ODI है ये, 2018 और 2023 में बहुत फ़र्क होता है। बाकी यहाँ पर 22 विकेट पेसर्स के, 22 विकेट स्पिनर के। पिछले 4 मैचेस होते हैं उसमें 7 विकेट स्पिन के फर्स्ट में थे, सेकंड में यहाँ से 15 विकेट थे, और पेसर्स के फर्स्ट इनिंग में 13 और सेकंड इनिंग में 9 विकेट थे, ठीक है। अब ये तो हो गई, मैं बोलूँगा थोड़ा सा इन्फो, इसको ज़्यादा दिल से मत लगा लेना कि भाई ऐसे ही पिच रहने वाली है, क्योंकि जैसा मैंने आपको बताया कि 2018 और 2023 में पूरे 3, 4, 4-5 साल का फ़र्क है, ठीक है। उसके बाद में आते हुए अपना आगे निकल कर प्लेइंग 11 के ऊपर, तो प्लेइंग 11 की बात करूँ सबसे पहले यहाँ से आयरलैंड की टीम की तरफ से, तो उसमें यहाँ से मैकब्राइन। आप देखो आयरलैंड की टीम के पास में कोई भी प्रॉपर ओपनर नहीं है, ठीक है, कोई भी प्रॉपर ओपनर इनके पास में नहीं है। हालांकि बलबर्नी ओपन कर सकते हैं बट ये कर नहीं रहे हैं। इन्होंने उतारा था मैकब्राइन को, ठीक है, पिछले मैच में मैकब्राइन ओपन करने आए थे, 20 रन बनाए, विकेट इनके नाम रहे नहीं थे। बाकी बॉलर मैं बोलूँगा ठीक ठाक है, ओवर कराएगा और विकेट वगैरह निकालने के चांस ज़रूर बनते हैं, स्पेशली एक विकेट तो बन ही जाएगा। बाकी पॉल स्टर्लिंग बीते टाइम में उतना अच्छा कर नहीं पाए, ओडीआई में किसी किसी मैच में ज़रूर चले, लाइक 60 बना दिए, 45 बना दिए, बट बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं किया। बेलबर्नी का ठीक ठाक सा परफॉर्मेंस रहा है, हालांकि सिंगल डिजिट पर भी गए, पर बंदे ने 121 भी बनाए, 42 भी बनाए, 53 भी बनाए बीच में, लास्ट मैच में 7 बनाए थे। हैरी टेक्टर आपको पता है ये इस टीम का सबसे बेहतरीन बैटर है। अभी तो इम्पोर्ट इसलिए भी बन जाता है क्योंकि ओवर करा रहे हैं, ठीक है। पिछले मैच में इसने ओवर डाले थे, रन बनाए 42, 52, उसके पहले 45 थे और उससे पहले एक सेंचुरी भी मारी थी, उससे पहले 21 थे और 2 मैच फ्लॉप रहा था। एज अ CVC choice मैं बोलूँगा इस मैच के लिए बनने वाला है। बाकी यहाँ से लोरकन टकर है, विकेट कीपर में आपके पास में अच्छा ऑप्शन बनेगा। रन वगैरह मैं बोलूँगा थोड़े बहुत तो ये बना ही देगा, मतलब 25-30 रन तो बना के जा ही सकता है। बाकी विकेट कीपिंग के पॉइंट्स, जॉर्ज डॉकरेल पहले तो इंपॉर्टेंट बनता ही था, अभी इसने बॉलिंग बिल्कुल ही छोड़ के बैटिंग शुरू कर दी थी, बट अभी दोनों चीज़ें वापस से करने लग गया, ठीक है। George Dockrell last match 91 not out, साथ ही साथ एक विकेट था, उससे पहले 3 रन 2 विकेट है, उससे पहले 74 रन है और साथ ही साथ 2 विकेट है। अभी रिसेंट में ये ओवर भी डालने लगा है, 5 से 6 ओवर आपको डालते हुए दिख जाएगा और चांस है कि 10 भी डाल सकता है। बाकी यहाँ से जो डेलानी है थोड़े से नीचे आए थे 20 रन और उससे पहले 1 रन 0 विकेट है, फिर 22 रन 1 विकेट है। ठीक ठाक प्लेयर है, रखना है तो रख लेना, ना तो कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं है। लेग ब्रेक बॉलिंग हालांकि ठीक कर लेता है, बैटिंग थोड़ा सा इनको और ऊपर आ सकता है। बाकी उसका बाद मार्क अडायर रहेंगे, ये आपको पता है मार्क अडायर हुआ और इस टीम का जोशुआ लिटिल हुआ, ये दो बॉलर्स है जो इस टीम का एक तरीके से बैकबोन है बॉलिंग में, जो लगातार विकेट्स निकालते हैं, ठीक है। दोनों ही लगातार विकेट निकालते हैं, बहुत ज़्यादा कंसिस्टेंट बॉलर है, साथ ही साथ 3 से 4 विकेट भी निकाल सकते हैं। अब सामने कोई बहुत ज़्यादा बड़ी टीम नहीं है, सामने है स्कॉटलैंड की टीम, तो ग्रैंड लीग में आप मार्क अडायर हुआ, जोशुआ लिटिल हुआ, इनको CVC करके चल सकते हो। फिर आता है Graham Hume, right arm medium bowling में बोलूँगा कि थोड़े रिसेंट मैचेस अगर देखे जाए तो बॉलिंग इनकी भी ठीक रही है। और उसके बाद में आते हैं भाई बेंजामिन वाइट, जिन्होंने एक ही मैच खेला है अब तक ODI का, जिसमें ये विकेटलेस गए थे। और अगर हम T20 के मैचेस की बात करें ताकि आपको पता चले कि बॉलर विकेट निकालता भी है कि नहीं निकालता, तो T20 में इनका जो परफॉर्मेंस है वो ठीक रहा था, बट ODI में आए हैं तो 0 विकेट है। बाकी आज के मैच में आप देख लेना, आपको रिस्क लेना ही नहीं लेना, उतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट तो मैं बोलूँगा नहीं बनेंगे। इंपॉर्टेंट जो प्लेयर है वो आपके लिए लिटिल है, ह्यूम है, अडायर है इधर से, ठीक है। उसके बाद में जॉर्ज डोकरेल आपके लिए इंपॉर्टेंट, टकर को रख पाओ तो रख लेना। अब मैं क्यों बोल रहा हूँ टकर को रख पाओ तो रख लेना, वो जब आप टीम बनाओगे तो आपको पता चलेगा, आगे भी मैं अब आपको बता दूंगा। टैक्टर यहाँ से आपके लिए इंपॉर्टेंट बनता है। मैकब्राइन रख सकते हो क्योंकि बैटिंग भी ओपनिंग कर रहा है, साथ साथ बॉलिंग भी करा के देगा, तो एज एन ऑलराउंडर आप इसको पिक कर सकते हो, ठीक है। बाकी अगर ओपनिंग ना करे तो फिर लेने की जरूरत नहीं है।
उसके बाद में आपके लिए यहाँ से बेलबर्नी इंपॉर्टेंट बन जाता है। तो ये हो जाती है पूरी टीम आयरलैंड की तरफ से। बॉलिंग ऑप्शंस में White, Little, Hume, Adair, Delaney भी है अगर कराएगा तो, अगर इनसे कराई जाती है, otherwise Dockrell, Adair, Hume, Little, White और छठा बॉलर इनके पास में टेक्टर, ठीक है, सातवां हो जाता है फिर डेलानी। बाकी अब आते हैं अपना नेक्स्ट निकलकर जो दूसरी टीम की प्लेइंग 11 रहती है जो कि है हमारी स्कॉटलैंड की टीम। स्कॉटलैंड की टीम में भी ओपनर नहीं है, दोनों ही टीम के ओपनर गायब है। इनके पास काइल कोएट्जर थे बट वो अभी इस वर्ल्ड कप में अवेलेबल नहीं है, ठीक है, उन वो स्क्वाड में नहीं है मतलब। तो अब ये पूरा एकदम मैं बोलूँगा स्कॉटलैंड जो है ओपनर के साथ में इन्होंने जो वार्म अप मैचेस हुए थे उसमें भी एक्सपेरिमेंट किया, कभी किसी को ओपन करा रहे थे, कभी किसी को करा रहे थे दोनों मैच में। तो एक ओपनिंग की सबसे बड़ी दिक्कत है जो, बट जो मेरे को लगता है कि मैथ्यू क्रॉस यहाँ से ओपनिंग के लिए सबसे सही है, वो आपको प्लेइंग 11 में पता भी चल जाएगा जब प्लेइंग 11 आएगी कौन कर रहा है कौन नहीं कर रहा है, क्योंकि ओपनर बिल्कुल भी कंफर्म नहीं है। बट जो मेरे अकॉर्डिंग मैथ्यू क्रॉस ओपन कर सकते हैं और अगर ओपन करे तो मैथ्यू क्रॉस आप रख सकते हो। बाकी यहाँ से जॉर्ज मुंशी है जो कि ठीक ठाक रन बना देते, ठीक है। बाकी उसके बाद में मैकब्राइड रहेगा जो भाई कंसिस्टेंट रन बनाने में बंदा ना, 22, 47, 22, 46, 43 और 30 का स्कोर जो इनका देखने को मिला है मैकब्राइड का अभी तक का। बाकी उसके बाद में रिची बैरिंगटन है, बॉलिंग उतनी ज़्यादा कराई नहीं है, बैटिंग से ज़्यादा चले नहीं है, तो अगर रिस्क लेना हो, वैसे तो सबसे सेफ प्लेयर में गिनती होती है, बट मेरे अकॉर्डिंग रिस्क लेना हो तो आप इनको ड्रॉप करने का एक रिस्क जो ले सकते हो। बाकी उसके बाद में टीम मैकिंटोश है, 1 34 19 का 3 ही मैच खेले जिसमें भाई 3 में से 2 में रन बनाए, एक में फ्लॉप रहा है। बाकी मैकमुलन है, बैटिंग बॉलिंग ये दोनों करने वाले, 31 रन 1 विकेट, 4 रन 2 विकेट, फिर 22 रन 0 विकेट और उससे पहले भी 0 विकेट है। तो ये 4 मैचेस इनके रहे थे। बैटिंग बॉलिंग दोनों करेगा तो एज एन ऑलराउंडर अगर मैकमुलन को रखना हो तो रख सकते हो, ठीक है। Right hand batter, right arm medium है। उसके बाद में यहाँ से ग्रीव्स आते हैं। अब विकेट वगैरह लेने में ग्रीव्स उतना ज़्यादा कंसिस्टेंट तो नहीं है, बट 1 विकेट 2 विकेट 1 विकेट ऐसा कुछ इन्होंने विकेट वगैरह बीच बीच में निकाले हुए हैं। तो अगर जगह बन पाए ग्रीव्स रखने की तो रख लेना, नहीं बन पाए तो छोड़ सकते हो, ठीक है। क्योंकि थोड़ी सी मैं बोलूँगा कि दिक्कत आज के लिए आपको कुछ प्लेयर्स लेने में आएगी ज़रूर, क्योंकि इस मैच में अगर वैसे देखा जाए तो कोई इंपॉर्टेंट नहीं है, बट इन दोनों टीम के हिसाब से अगर देखा जाए पॉइंट ऑफ व्यू से तो तकरीबन 14 से 15 प्लेयर आपके लिए जो है इंपॉर्टेंट बनते हैं। अब उसमें से भाई 3 से 4 प्लेयर तो आपको ड्रॉप करने पड़ेंगे क्योंकि लिए तो 11 ही सकते हैं, तो वो 3-4 प्लेयर में फिर इनको फिट बैठाने की बात आ जाती है। बाकी यहाँ से माइकल लीस्क है, 1 विकेट 3 विकेट 1 4 और यहाँ से एक और डाला है तो विकेट वगैरह सही निकाल लेते हैं। बाकी लीस्क ऐसा है जो रन वगैरह भी बना सकता है टाइम आने पे, ठीक है, बैटिंग भी ऊपर करने आ सकता है। उसके बाद में यहाँ से एलेस्डायर इवांस, इनकी बड़ी लेट वापसी हुई है बट ये बॉलर बढ़िया है, ठीक है। इवांस हुआ, मार्क वुड हुआ, ये दो ऐसे बॉलर जो विकेट वगैरह अच्छे निकालते हैं, मतलब 3-4 विकेट पर हाथ है इनका सीधा, ठीक है। विकेट आप देखोगे ये दो मैचेस आप छोड़ दो, उसके बाद के 4 मैचेस, 4-5 मैचेस, 3 wicket 2 wicket 5 wicket 1 wicket और यहाँ से 2 विकेट। ये तो है एलेस्डायर इवांस जो कि राइट आर्म पेस डालते हैं, नई बॉल के साथ में भी डालेंगे। दूसरे हैं Mark Wood, slow left arm orthodox डालते हैं, ऐसा कोई मैच नहीं जिसमें बंदा ने विकेट ना निकाला हो, एक मैच है वो लास्ट वाला। बाकी उसके अलावा 3 wicket 4 wicket 3 wicket 3 wicket 3 wicket 2 wicket और यहाँ से 2 विकेट, हर मैच में मतलब 2 3 4 विकेट ऐसे इन्होंने निकाले ही हैं। तो आपको पता है कि लेना इंपॉर्टेंट बनेगा, CVC भी इवन ग्रैंड लीग में कर सकते हो। बाकी उसके बाद में शैफियान शरीफ है, ये पहले तो अच्छा बॉलर हुआ करता था बट बीच में थोड़ा सा फॉर्म से बिगड़ा और फिर एक एक विकेट पर ही आ गया है। बाकी बीच बीच में तो हर बॉलर निकालता है 3 विकेट, बट ये उतना ज़्यादा कंसिस्टेंट नहीं रहा है। देखो दो इंपॉर्टेंट अगर बॉलर की बात करूँ तो वो मेरे लिए इवांस और मार्क वुड बनने वाले हैं इस मैच में। अब यहाँ से अगर बात की जाए इनके पास में बॉलिंग ऑप्शन कौन कौन से, इनके पास में देखो बॉलर्स में शैफियान शरीफ है, वोट है, इवांस है, लिस्क भी बॉलिंग कराएगा, ग्रीव्स भी कराएगा, ठीक है। और यहाँ से अगर ज़रूरत पड़ी तो बैरिंगटन करा देगा, अदरवाइज आपको ये 5 बॉलर यूज़ होते हुए दिख सकते हैं। 6th bowler इनके पास में मैकमिलन। तो ये हो जाते हैं आज के लिए इनके 6 बॉलर्स, ठीक है, जो आपको बॉलिंग कराते हुए दिखने वाले हैं, जिसमें कि यहाँ से मार्क वोट हुआ, इवांस हुआ, सैफियान शरीफ हुआ, ये तो ऐसे हैं जो 10-10 ओवर डालेंगे। बाकी के जो 3 है उनका भरोसा नहीं है भाई, वो 6, 7, 8 ऐसा कुछ करके भी ओवर डाल सकते हैं, ठीक है। अब आते हैं अपना बेंच प्लेयर के ऊपर, तो स्कॉटलैंड के पास में जार्विस है, right hand batter, right arm medium, एक ही मैच खेले, 26 रन 0 विकेट है। क्रिस सोल भी है, 3 विकेट 1 विकेट 3 1 2 ऐसा कुछ इनका रिसेंट फॉर्म रहा है, राइट आर्म मीडियम। बाकी नील है, right arm medium, 1 wicket 1 wicket, wicket वगैरह में कंसिस्टेंट है, मतलब नील का भी अगर देखा जाए तो जितने मैचेस खेले उतने में विकेट इन्होंने निकाले। और हमजा ताहिर है उसके बाद में स्लो लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स, और विकेट वगैरह तो ज़्यादा इनके हैं नहीं, ठीक है। तो ये है भाई कुछ इनके जो बेंच प्लेयर्स है, जिसमें से अगर खेलने की बात आती है तो जो मेरे को लगता है यहाँ से नील को या सोल को मौका मिल सकता है, ठीक है। बट ये हटाएंगे किसको वो ज़्यादा दिक्कत होने वाली है। बाकी आयरलैंड की तरफ से पीटर मूर है, अब चौंकना मत कि ये भाई जिम्बाब्वे में होता था यहाँ कैसे आ गया, ये यहाँ पर आ चुका है, ठीक है, और इनके वर्ल्ड कप स्क्वाड में भी है। इंटरेस्टिंग चीज़ देखो तुम, लास्ट मैच ये जो 17 रन है ना, ये इन्होंने खेला था 2019 में ODI, जब ये जिम्बाब्वे की तरफ से खेलता था, और ये जो 17 रन है ये अगेंस्ट आयरलैंड है, और आज ऐसा हुआ है कि भाई साहब आयरलैंड की टीम से ही खेल रहे हैं। बाकी उसके बाद में यहाँ से लोग जाते हैं जिम्बाब्वे की टीम में क्योंकि उनको दूसरी टीम में मौका नहीं मिलता है, ये जिम्बाब्वे को छोड़ के आयरलैंड में आए। कर्टिस कैम्फर की बात की जाए, right hand batter, right arm medium, 1 run 0 wicket, 8 run 2 wicket है, फिर 1 विकेट है, फिर 36 रन 0 विकेट इनके तरफ से। बाकी उसके बाद में क्रैग यंग भी एक बॉलर ऑप्शन जो है इस टीम के पास में रहेगा ज़रूर। बाकी मैकार्थी है, राइट आर्म मीडियम ये डालते हैं, और विकेट वगैरह पिछले 6 मैचेस का अगर देखा जाए तो 4 ऐसे हैं जिसमें एक एक विकेट इनकी तरफ से जो है देखने को मिल जाता है। तो ये है भाई कुछ इनकी जो टीम वगैरह रहती है पूरी प्लेइंग 11 वगैरह। बाकी अगर वेन्यू की बात की जाए तो वेन्यू पर मैचेस हैं नहीं। आयरलैंड ने तो एक भी नहीं खेला है, स्कॉटलैंड ने 2 खेले जिसमें से उन्होंने एक मैच जीता है और एक मैच उनका टाई रहा था, ठीक है। अब आते हैं अपना नेक्स्ट निकल कर हेड टू हेड के ऊपर सीधा, क्योंकि जब मैचेस इन्होंने भाई खेले नहीं है तो इनके प्लेयर्स के रिकॉर्ड भी वेन्यू पर बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। अब आ जाते हैं अपना हेड टू हेड के ऊपर। 20 मैचेस 15 आयरलैंड ने जीते और 4 जीते यहाँ से स्कॉटलैंड की टीम ने। तो पूरी जो कहानी रही है वो एकदम ही आयरलैंड के फेवर में रही है अभी के लिए। बट स्कॉटलैंड की टीम को अंडर एस्टिमेट नहीं कर सकते। इस वर्ल्ड कप क्वालिफायर्स में आप ऑलरेडी एकदम बढ़िया वाला उलटफेर देख चुके हो स्ट्रॉन्ग और वीक टीम के बीच में। तो आज के लिए मेरे अकॉर्डिंग 50-50 चांस है स्कॉटलैंड और आयरलैंड के दोनों के जीतने के। अब आते हैं अपने हेड टू हेड लीडर्स के ऊपर कि भाई हेड टू हेड में रन्स किसने बनाए, तो उस केस में फिर पोल स्टर्लिंग का नाम आता है यहाँ से सबसे ऊपर, ठीक है। 11 मैच में 371 रन है 33 के एवरेज के साथ में। बैरिंगटन है 13 मैच में 311 रन 28 के एवरेज के साथ में। बेलबर्नी है 9 मैच में 306 रन 34 का एवरेज है। और फिर है माइकल लिस्क 5 मैच में 137 रन है 27 के एवरेज के साथ में। हालांकि लिस्क बहुत नीचे आता है बैटिंग करने, प्रमोट हो सकता है हालांकि, बट वैसे नीचे ही आता है।
ठीक है। अब बात की जाए अगर बॉलिंग सेक्शन की, उसमें क्रैग यंग का नाम है भाई सबसे ऊपर। 4 मैच में 12 विकेट जो है यहाँ से यंग ने निकाले, जिनको आपने प्लेइंग 11 में नहीं देखा बट आपने इनको अभी बेंच प्लेयर में ज़रूर देखा था, ठीक है। विकेट वगैरह वहाँ भी अच्छे थे। 4 मैच में 12 विकेट है। उसके बाद में डोकरल है जिन्होंने 8 मैच में 11 विकेट निकाले हुए हैं। शेफियन शरीफ जो है उन्होंने 7 मैच में 8 विकेट्स निकाले हैं। बैरी मैकार्थी की बात की जाए 5 मैच में 6 विकेट, और बैरिंगटन है जिन्होंने 10 मैच में मात्र 5 विकेट निकाले, और बैरिंगटन अभी के लिए बॉलिंग भी नहीं करा रहे हैं। तो ये है अभी के लिए जो हमारे बैटिंग ऑर्डर जो हमारे बैटिंग लीडर्स रहते हैं हेड टू हेड से। अब बात करते हैं अपनी सीधा टीम की। रीज़न प्लेयर बैटल वगैरह इनके है नहीं इतने ज़्यादा, ठीक है, अभी के लिए, क्योंकि सारे नए नए प्लेयर्स हैं ऑब्वियसली, इस वजह से। तो अपना सीधा टीम पर आते हैं। तो विकेट कीपर में मैंने मैथ्यू क्रोश को रखा हुआ है यहाँ से, मैकब्राइड है जो कि कंसिस्टेंट है, मुंशी को रखा हुआ है, टैक्टर है और यहाँ से डोकरेल है। एक बड़ा मेजर, दो बड़े मेजर पीस है बल्कि, एक तो एंड्रू बलबर्नी और एक है यहाँ से पोल स्टर्लिंग। दो मेन प्लेयर्स को मेरे को ड्रॉप करना पड़ा है। वही मैं कह रहा था कि किसी ना किसी के ऊपर आपको रिस्क लेना पड़ेगा, और मैंने लिया है भाई अभी के लिए पोल स्टर्लिंग और बलबर्नी के ऊपर। बाकी यहाँ से मैकमिलन है, अडायर है, मैकब्राइन है। आप अगर चाहो तो मैकमिलन की जगह पर ईजिली आप प्लेयर ले सकते हो, पोल स्टर्लिंग वगैरह को रखना चाहो तो, ठीक है। बाकी मार्क वुड है, इवांस है और यहाँ से जोशुआ लिटिल है। तो ये हो जाती है टीम। एक तो अडायर को इन्होंने ऑलराउंडर सेक्शन में डाल दिया, डालना चाहिए था बॉलर सेक्शन में ही। कैप्टन वाइस कैप्टन अगर बात की जाए, कैप्टन है हमारे ट्रैक्टर, वाइस कैप्टन मैंने किया डोकरल को, बैटिंग बॉलिंग दोनों करेगा। बाकी वाइस कैप्टन के लिए या कैप्टन के लिए आप अडायर या फिर लिटिल के साथ में भी जा सकते हो। दो अच्छे ऑप्शन है ये भी, कैप्टन वाइस कैप्टन ऑप्शन, ठीक है। अगर ट्रैक्टर के साथ में आप इनको ट्राई करना चाहो तो ये कुल मिलाकर 3 बन जाते हैं इस टीम के सेफ सीरीज। तो ये हो जाती है आज के लिए टीम एंड सब चीज़ें। बाकी अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करना है, चैनल को सब्सक्राइब अगर नहीं किया हुआ है जल्दी इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो, एंड जो बेल नोटिफिकेशन है उसको भी प्रेस करना। और कोई भी आप विनिंग टीम है या फिर कोई भी इन्फॉर्मेशन है या कोई भी अपडेट है वो मिस ना कर पाओ, उसके लिए Telegram Channel भी ज्वाइन कर लो, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, ठीक है। ज़्यादा मेहनत नहीं करनी है, वीडियो के नीचे टाइटल पर क्लिक करोगे तो डिस्क्रिप्शन खुल जाएगा, तो वहाँ से ज्वाइन कर लेना, ठीक है। बाकी पिन कमेंट में मिल जाएगा, कमेंट बॉक्स खोलोगे तो वहाँ पर भी है, तो दोनों जगह बड़ी ईजिली मिलेगा, जाके क्लिक करो, ज्वाइन कर लो। बाकी ऑल the best इस मैच के लिए, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही ज़्यादा जल्द।